Hi, it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो जो मैं 50 Questions कर रहा हूँ इन दिनों, इसका एक क्वेश्चन नंबर 36 है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। There are how many three digit numbers are there whose first and last digits are same and the number is a perfect square. So actually ये ए बी एक फॉर्म का है जहां पे परफेक्ट स्क्वायर है। देखो, आपने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़े होंगे, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, बट एग्जाम्स में एक बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ क्वेश्चंस डोंकी जॉब हो जाते हैं जिसमें कोई कॉन्सेप्ट काम नहीं करता, आपको one by one manual check करना होता है। तो अगर आपके पास छोटे मोटे कैलकुलेशंस हों जिसमें आप मैनुअली कर सकते हो तो कर डालिए, उसके पीछे के कॉन्सेप्ट को सोचने के पीछे परेशान मत रहो। हाँ, कुछ कुछ लॉजिक लगा सकते हो, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। आपसे बोला गया क्या है, फर्स्ट और लास्ट डिजिट सेम है, परफेक्ट स्क्वायर है, तो मतलब मैं देखूंगा कि अच्छा वन से स्टार्ट होने वाला कौन सा परफेक्ट स्क्वायर होगा। मैं थोड़ा सा आपके लिए बड़ा लिख लेता हूं तो आपको ज़्यादा अच्छे से दिखे। तो मैं बोल सकता हूं कि बॉस अगर तुम वन से स्टार्ट होगे तो क्या परफेक्ट स्क्वायर बनते हो? हाँ, वन ट्वेंटी वन एक परफेक्ट स्क्वायर बनता है, मुझको ये पता है। क्या टू से स्टार्ट होने वाला हो सकता है? बोलेंगे नहीं, टू से स्टार्ट होने वाला नहीं हो सकता है, बिकॉज कोई भी परफेक्ट स्क्वायर टू से खत्म नहीं होता है। सिमिलरली कोई भी परफेक्ट स्क्वायर थ्री से एंड नहीं करता है। Now we need to work on क्या फोर से होता है। देखिए फोर से अगर परफेक्ट स्क्वायर स्टार्ट और एंड होता होगा तो मुझको इसका पक्का पता है कि लास्ट में क्या होगा, टू, बिकॉज टू स्क्वायर फोर होता है तो एट होगा, टू स्क्वायर फोर होता है। बट अगर फोर से स्टार्ट होता है तो दो सौ से स्टार्ट होता होगा। ऐसे मुझको पता है ये इलेवन स्क्वायर है, यहां से यहां ये twenty two square is the four eighty four, एक नंबर और मुझको मिल गया, मतलब एक नंबर मुझको मिला वन ट्वेंटी वन डोंकी जॉब, दूसरा नंबर मिला four eighty four again donkey job. Five से स्टार्ट होने वाला मतलब एक नंबर दो, फाइव से स्टार्ट होने वाला, फाइव से एंड होने वाला, परफेक्ट स्क्वायर कभी भी फाइव से एंड होता है तो उसके आगे टू होता है। Twenty five, five twenty five is not a perfect square, तो ये नहीं देगा। आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। सिक्स से स्टार्ट होने वाला, अब देखते हैं सिक्स से जब भी होता है तो यहां पे सिक्सटीन हो सकता है, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी नहीं होता है, देन सिक्स थर्टी सिक्स भी कुछ नहीं होता है, सिक्स फिफ्टी सिक्स भी कुछ नहीं होता है। सिक्स अगर एंड होता है तो यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं one three five seven, but six seventy six आप जैसे ही डालोगे ये ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि ऐसा कुछ हो रहा है। नाउ एट से स्टार्ट और एंड कुछ भी नहीं हो सकता है, बिकॉज एंड तो एट से नहीं हो सकता परफेक्ट स्क्वायर, तो अभी तक मुझको एक, दो और तीन मिले। नाइन से स्टार्ट और नाइन से एंड होना, नाइन से स्टार्ट होने का मतलब वो तीन सौ से स्टार्ट होगा। मुझको ये पता है कि three hundred, three thirty, sorry, three thirty, thirty one और थर्टी टू, और मैं थर्टी थ्री तक अगर जाऊं तो मैं थ्री डिजिट के नंबर्स में लैंड कर सकता हूं। थर्टी थ्री स्क्वायर जो आप अगर कैलकुलेट करोगे तो आपको पता है कि वो इसके पास तो नहीं पहुंचेगा और थ्री डिजिट का है या नहीं, आप उसको चेक कर सकते हो। तो आपको कुछ जॉब्स डोंकी जॉब्स होते हैं, मतलब आपको वन बाई वन करके क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, और इस टाइप से क्वेश्चंस 99% चांस है कि आपके एग्जाम्स में दिखेंगे, जिसमें कॉन्सेप्ट्स आपको पता है, बट आपको मैनुअली चेक करना होगा कि कौन कौन सा है। तो we have just three numbers which are palindromic, three digit and a perfect square. इसको याद रखिए, या नहीं भी याद रखिएगा तो आप क्वेश्चन को तो सॉल्व कर दीजिएगा। तो आप कितना भी अच्छे पढ़े हों, कितने भी अच्छे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हों, but right set of practice की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है एग्जाम्स के पहले, और एग्जाम के टाइम में राइट सेट ऑफ माइंड की बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जरूरत होती है। अगर आप चाहते हो राइट सेट ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व करना और राइट सेट ऑफ प्रैक्टिस के साथ जीना, तो boot camp for the SSC का रजिस्ट्रेशन ऑन है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। CAT practice batch is coming from twenty ninth, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कैसे सोचते हैं, क्या करना चाहिए नहीं, और बहुत सारा प्रैक्टिस होगा आपके लिए। टाइम बाउंड एक्सरसाइजेज बहुत सारे आपको मिलेंगे, बेसिक, मॉडरेट, एडवांस, आप उसको सॉल्व करोगे और अपना बेस्ट दोगे। एग्जाम के पहले आपने कितना पढ़ाई किया है ये इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम के टाइम पे आप अपने आप को क्या राइट ट्रैक में लेके आ सकते हो, नहीं आ सकते हो। स्टार्टिंग में हम बहुत फाइट मारते हैं, लेकिन लास्ट के जो कुछ घंटे होते हैं और जो लास्ट का डी आवर्स होता है उसमें परफॉर्मेंस बहुत जरूरत है। तो आइए हम लोग मिलकर परफॉर्म करते हैं। एडमिशन ओपन हो चुका है CAT का, SSC का रजिस्ट्रेशन ओपन है, दोनों ओपन है। आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए ज्वाइन कीजिए, अपना बेस्ट दीजिए, मैं अपना बेस्ट दूंगा। आइए मिलकर रिजल्ट को क्रैक करते हैं। Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.